Hello guys, welcome back to my channel 404 developers. तो जो हमारी जर्नी है Laravel की, उसके हम सेकंड पार्ट पे चलते हैं, जो कि हमारा installation. ठीक है, जो हम अब ये जो Laravel tutorial कर रहे हैं हम, इसमें हम PHP 8.3 का यूज़ करेंगे, Composer है और एक लोकल एनवायरनमेंट चाहिए जैसे कि XAMPP, वैम्प, या तो आप नॉर्मली बस PHP भी बस इंस्टॉल कर लोगे ना। एक्चुअल में Composer को रन करने के लिए हमें PHP की ज़रूरत है। ठीक है, अब PHP एटलीस्ट एट पॉइंट मतलब 8.3 आप रख लेना, क्योंकि हम लेटेस्ट चीज़ों पे काम करेंगे। जो बैक हो गई हैं वो तो है ही। ठीक है, अब जो है, अच्छा ये चीज़ तो ठीक है, आप ये गेट Composer डॉट ऑर्ग पे जाओगे तो आपको installation वहाँ पे हो जाएगा, कोई इशू नहीं है। यूट्यूब पे बतेरी वीडियोस पड़ी हैं कैसे Composer इंस्टॉल करना है, कैसे जैम्प। और जहाँ तक मेरे को है कि भाई आप अगर इस वीडियो Laravel को tutorial को सीखने आए हैं तो आपको PHP की बेसिक नॉलेज होगी, PHP की बेसिक नॉलेज है, देन फाइन। अच्छा, अब ये जो Composer है, Composer होता क्या है? जैसे ये हमारा पैकेज मैनेजर है। ठीक है, अब पैकेज मैनेजर क्या है भाई, कि जो हमारे कम्युनिटी सर्वर पे जितने भी हम लाइब्रेरीज क्रिएट करते हैं उनको जो मैनेज करता है हमारे लोकल एनवायरनमेंट में, कि वहाँ से उस पैकेज को लेके आना, कौन सा वर्जन लेके आना है, कौन सी वर्जन की रिक्वायरमेंट है, उसकी कॉम्पिटेबिलिटी क्या है उन सॉफ्टवेयर्स की, वो सारी चीज़ें हैं। और जैसे ही आप Composer रन कर लो, इंस्टॉल कर लो, तो एक कमांड रन कर लेना, Composer डैश डैश वर्जन। अगर ये कमांड रन हो जाता है तो आपका ये कंफर्म हो गया कि हाँ Composer इंस्टॉल है। ठीक है, और इसके साथ एक, एक कमांड और रन कर लेना, PHP वर्जन। ठीक है, आप वो कर लोगे, उसके बाद आपका ये कंफर्म हो गया, ठीक है, हमारा PHP भी हो गया, Composer भी हो गया। ये दोनों चीज़ें मस्ट हैं। अब चाहे आप MySQL अलग से डाल लीजिए, XAMPP कर रहे हैं या वैम्प कर रहे हैं तो MySQL उसमें आता है। ठीक है, वहाँ से हमारा चीज़ें वहाँ से रन हो जाएंगी। अब बात आती है installation की। तो installation में क्या होता है, ये composer create project dash dash prefer dist Laravel slash Laravel, और ये जो लास्ट में है ना हमारा, इस ये होता है प्रोजेक्ट का नाम। अब प्रोजेक्ट हम का नाम हम कुछ भी रख सकते हैं। ठीक है, और फिर उसी वो जो क्रिएट होगा, अब लेट से हम एक क्रिएट कर लेते हैं, आ, टर्मिनल ओपन करेंगे। ठीक है, अब जैसे क्या है, Composer dash dash version, okay version की स्पेलिंग गलत हो गई, ठीक है। ये आ गया मेरा, इसमें देखो Composer आ गया, PHP का वर्जन आ गया, ठीक है। इसको मैं बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। और ऐसे ही अगर आप चाहो तो ये P H P V dash V type करोगे तो PHP का वर्जन दे देगा। आप चाहे उबंटू पे हो, विंडोज़ पे हो, लाइनक्स पे हो, डजेंट मैटर, ये सारे कमांड आपके वर्क करने चाहिए। अब क्या है, जब हम नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं तो फिर Composer क्या है, क्रिएट प्रोजेक्ट, क्रिएट प्रोजेक्ट, ठीक है, Composer क्रिएट प्रोजेक्ट। अब कहाँ से उठ, किसको प्रीफर करना है, ठीक है, प्रीफर dist Laravel slash Laravel, ये इसको पता चल गया कहाँ से इसको अब प्रोजेक्ट उठाना है। अब इस प्रोजेक्ट का नाम क्या देना है आपको, लेट से हम देते हैं CRM, okay and enter. ये आपका प्रोजेक्ट जो है पूरा Laravel का जो पूरा पैकेज है इसको डाउनलोड करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। मैं ये इस पार्ट को स्किप कर दूंगा, ये जब तक हो रहा है, ठीक है। और जैसे ही जब इंस्टॉल हो जाए तो एक्चुअली में ये एक फोल्डर क्रिएट करता है, तो उस फोल्डर के अंदर हमें जाना है, ठीक है। और इसके अभी हम फाइल स्ट्रक्चर को भी देखते हैं क्या है। जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाए तो यहाँ पे एक dot E N V dot example होगा फाइल, उसको क्या करना है आपको, एक डॉट ई एन वी का फाइल बनानी है, उसके अंदर उसको पेस्ट कर देना है। जैसे ये मेरा हो गया C D C R M. अब मैं सी आर एम, या तो सी आर एम में आप यहाँ पे डायरेक्ट चले जाओ, या तो इस सी आर एम को ही ओपन कर लो टर्मिनल पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो है मेरा ई एन वी पहले से आ रखा है, तो मेरे को E N V copy paste नहीं करना। हमारे पुराने वर्जन में क्या होता था, एग्जाम्पल आता था बस, डॉट ई एन वी नहीं आता था। अब ई एन वी भी आता है। और ये देखोगे तो आपको ये की भी ऑलरेडी जनरेटेड है, पहले हमें की जनरेट करनी पड़ती थी, इसी वजह से मैंने वहाँ पे PHP artisan की जनरेट लिखा हुआ है। अब यहाँ पे जो आपका डेटाबेस कॉन्फ़िगर आपको कैसे करना है, इस डॉट ई एन वी फाइल में जाओगे, ठीक है, यहाँ पे देखोगे आपका ये रहा डेटाबेस कॉन्फ़िगर। आपको बस तीन चीज़ें करनी होंगी। ये हो जाएगा जो आप डेटाबेस में अपना MySQL में जो अपना डेटाबेस का नाम रखोगे वो नाम रख दोगे। यहाँ पे यूज़र रख दोगे रूट, जो भी रूट होगा whatever you have defined, ठीक है। और जो पासवर्ड आप रखोगे वो पासवर्ड यहाँ डाल देना है, ठीक है। इतना क्लियर है। अब इसके बाद क्या होता है, आपको एक डेटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद जैसे ही आप डेटाबेस क्रिएट करते हैं और आपको यहाँ पे PHP, PHP artisan migrate, पिछले ट्यूटोरियल में बताया था मैंने कि हमारे पास CLI commands हैं यहाँ पे, तो ये आर्टिशन के थ्रू ही होते हैं। PHP artisan के बाद ही कुछ भी लगाना है वो आप लगाएंगे। तो ये <coughs> ये कमांड रन कर देंगे, जैसे डेटाबेस क्रिएट करके उसको लिंक करेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये जो चीज़ है इससे फिर हमारा डेटाबेस की कनेक्ट सर्वर को स्टार्ट करना है हमें। सर्वर को स्टार्ट करने के हमारे पास दो तरीके हैं, PHP artisan serve और PHP dash capital S local host eight thousand dash T public. अभी ये तो हमारा नॉर्मल कमांड हो गया, ठीक है, ये हमेशा 8000 पे ही रन होगा। ये होता है PHP server जब क्रिएट करते हैं हम टर्मिनल से। अब यहाँ पे आप पोर्ट भी डायनेमिक रख सकते हो, लोकल होस्ट की जगह अगर जो आपका आईपी है डायरेक्ट उस पर भी होस्ट कर सकते हो। और ये डैश टी और पब्लिक का मतलब है कि जो हमारा पब्लिक के अंदर का फोल्डर है उसको होस्ट करना है, समझ गए। जैसे कि अभी मैं बताता हूँ, ये हो गया हमारा, ठीक है। अब ये स्ट्रक्चर देख लेते हैं एक बार। ये होता है हमारा ऐप, जिसके अंदर ये हो गया, इसमें कंट्रोलर, इसमें चला जाता है मॉडल। अब इसके अंदर बनाते हैं हम अपनी सर्विसेज, ठीक है। इसमें कैश रहती हैं, इसमें सारी कॉन्फ़िगरेशंस वाली फाइल्स रहती हैं। यहाँ पे माइग्रेशन के लिए जो डेटाबेस है, जो भी डेटाबेस क्रिएट करते हैं, सीड करते हैं, वो सारी चीज़ें रहती हैं। ये होता है हमारा पब्लिक फोल्डर, जहाँ से कि हमारा सब कुछ एक्सेस होगा। अब जैसे ये जो index dot P H P है ना, यही रिस्पॉन्सिबल है सारे राउट्स को मैनेज करने के लिए। अगर आपने index dot P H P उड़ा दिया, Laravel प्रोजेक्ट आपका नहीं चलेगा। सो रिमेंबर, इसको कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये ही एंट्री पॉइंट है पूरे प्रोजेक्ट का। ये होता है रिसोर्स, जिसमें कि हम अपना अपने व्यू को मैनेज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे राउट्स है, ये वेब है, ठीक है। अब वेब राउट्स में आप अपने यहाँ पे जैसे अभी एक डिफाइन है, राउट्स भी डिस्कस करेंगे। ये कुछ इस तरीके से हम राउट्स बनाते हैं। ये होता है स्टोरेज लॉग्स, जो प्रोजेक्ट रन के टाइम पे हमारे एक्सेप्शंस आते हैं वो यहाँ पे हमारा सारा कैश रहता है और इसके अंदर हम रखते हैं अपनी स्टोरेज, ठीक है, जो फाइल्स वगैरह रखनी होती हैं वो सारी चीज़ें, ठीक है। ये होते हैं हमारे टेस्ट फाइल्स रखने के लिए, और जो एक्चुअल लाइब्रेरीज हैं वो हमारा इस वेंडर्स के अंदर रहता है, ठीक है। अब ये हो गया हमारा आर्टिशन, वही सेम चीज़। Composer जो हमने अभी पूरा रन किया है, ये पूरा डिफाइन करके रखता है क्या क्या चीज़ें, जैसे कि हमारा PHP का वर्जन 8.2 से ज़्यादा होना चाहिए, Laravel framework क्या है 11.9 है, Laravel टिंकर क्या है 2.9 है, ये सारे वर्जन कंट्रोल हैं इसके, ठीक है। बाकी पैकेज डॉट जेसन की हमें ज़रूरत नहीं है और, और इसकी भी ज़रूरत नहीं है, तो इसको एज it is हम छोड़ देंगे, ठीक है। क्लियर सब। अब बात आती है मेरे को रन करने की, तो एक होता है PHP artisan सर्व, ठीक है, इससे भी रन करते हैं। इससे जैसे ही रन किया तो मेरा लोकल होस्ट 8000 पे प्रोजेक्ट रन हो जाएगा। यहाँ पे लोकल होस्ट 8000। अच्छा, डेटाबेस से कनेक्टिविटी नहीं हुई है, इसका एरर है। Laravel CRM, हम डेटाबेस का नाम रखते हैं एक, क्रिएट, ठीक है। अब ये जो Laravel CRM है इसको डालते हैं हम यहाँ पे Laravel अंडरस्कोर CRM, ठीक है, ऑल डन। इसको कट करो। यहाँ पे डेटाबेस कौन सा यूज़ किया हुआ है? हाँ, डेटाबेस कनेक्शन नहीं, MySQL है, ये ध्यान रखना ये चीज़ें है ना। आ, हाँ, कंट्रोल प्लस सी जब आप रन करते हो तो ये एग्जिट हो जाता है, ठीक है। ये अब आपका सारा डेटाबेस जो है माइग्रेट हो गया। मैंने कहा था ना इसमें मल्टीपल हम डेटाबेस ORM के थ्रू यूज़ कर लेते हैं। इसी जैसे यहाँ पे SQLite लिखा हुआ तो ये SQLite use कर रहा होगा, ठीक है। वो हमारी सेम क्वेरीज उस पर भी चलती है, उस दूसरे डेटाबेस पे भी चल जाती है। यही तो ORM का फ़ायदा है। एक तो मैंने इस, अरे हाँ, सर्व, ठीक है, ये हो गया। इस पे लोकल होस्ट, ये हमारा ओपन हो गया होम पेज, ठीक है। ये इतना क्लियर है कि इसको बंद करते हैं। अब हमारे पास दूसरा कमांड होता है PHP dash S local host. ये लोकल होस्ट की जगह आप IP भी डाल सकते हो, 8000 टी।
पब्लिक, ठीक है। स्टिल सर्वर इज रनिंग। तो क्या क्या हो गया, आपको Composer इंस्टॉल करना है, Laravel create project, environment configuration, database migrate करना है और तब जाके आपको सर्वर रन करना है। ये आपका जो Laravel प्रोजेक्ट है ऐसे सेटअप हो जाएगा। तो इस वीडियो को हम यही एंड करते हैं। और मैं देख रहा हूँ बहुत लोग वीडियो देख रहे हैं मेरी बट subscribe नहीं कर रहे हैं। सो थोड़ा मैक्सिमम रीच के लिए प्लीज़ डू subscribe, ताकि भाई मैं भी थोड़ा कमा लूँ यार। Okay guys, so bye bye, thank you for watching my video, bye.